Preview, preview.
के बाद हमारे पास है Early Ministries. Early Ministries के अंदर देखें हमारे पास क्या कोर्स का पार्ट है। बच्चे को यही नहीं पता होता कि कोर्स का पार्ट क्या है, सही है। बच्चा जो सबसे ज्यादा गलती करता है वो ये करता है कि उसको पता ही नहीं है कि कोर्स का पार्ट क्या है। देखो आपके पास है एक है जीजी गवर्नर जनरल, सही है, और दूसरे हैं प्राइम मिनिस्टर्स। आपको ये बात पता होनी चाहिए कि prime ministers are not the part of the of your course, आपके पार्ट नहीं है कोर्स का। आपका सिलेबस प्राइम मिनिस्टर्स पर मुश्तमिल है ही नहीं। मेरे Notes में लिखा हुआ है, मेरे Notes में दिए हुए हैं, सबकी डिटेल्स दी हुई है प्राइम मिनिस्टर की, लेकिन आपके कोर्स का पार्ट नहीं है। अगर कोई टीचर कह दे कि कोर्स का पार्ट है, उस टीचर को मेरे पास ले आना, सही है। तो हमारे कोर्स का पार्ट नहीं है। आपके कोर्स के अंदर है, पहले है गवर्नर जनरल, Early Ministries में क्या है गवर्नर जनरल, और गवर्नर जनरल के बाद है प्राइम मिनिस्टर्स। प्राइम मिनिस्टर्स में सिर्फ एक हमारे कोर्स का पार्ट है, वो है लियाकत अली खान, क्योंकि लियाकत अली खान और ख्वाजा नाजिमुद्दीन की सर्विसेज सेम है, दैट्स वाई वो पार्ट है, वरना कोई आपके पास प्राइम मिनिस्टर पार्ट नहीं है। लेकिन आपको नाम पता होने चाहिए, आपको नाम पता होने चाहिए एटलीस्ट, ताकि जब वो नाम आए तो आप ये ना बोले हैं ये कौन थे। तो हमारे पास क्या है Early Ministries के अंदर सबसे पहले गवर्नर जनरल्स, सबसे पहले हमारे हैं, देखो आपने साल देखना है, Early Ministries का मतलब है 1947 से लेके 58 तक। जिन्ना भाई 1947 से 48 तक आए एक साल के लिए। जिन्ना भाई 1948 को अल्लाह को प्यारे हो गए। हमने जो पीछे जो सक्सेसेस और फेलियर्स पढ़े वो जिन्ना भाई के हिसाब के थे, और जिन्ना भाई पे कोई सवाल नहीं आता। फिर हमारे पास है ख्वाजा नाजिमुद्दीन। ख्वाजा नाजिमुद्दीन है 1948 से 51 के लिए आए, 3 साल के लिए आए। फिर आए मलिक गुलाम मोहम्मद 1951 से 55 तक, और फिर हमारे पास आए सिकंदर मिर्जा भाई 1955 से 58। अब इसमें क्या कारनामे हुए वो कारनामे आपने सबको समझने हैं। जिन्ना भाई 1947 से 48 एक साल के लिए, ख्वाजा नाजिमुद्दीन 3 साल के लिए, फिर 4 साल के लिए, और फिर आपके पास 3 साल के लिए। अब आपने कैसे याद रखना है, आपने याद रखना है 1 3 4 3। 1 प्लस 3 कितना होता है 4, 1 प्लस 3 होता है 4, 4 हो गया। और फिर आप क्या बताओगे लास्ट वाला 3 है, 1 3 4 3। आपने साल याद रखने, जिन्ना भाई एक साल के लिए 1947 से 48, फिर 48 से 51, फिर 51 से 55, फिर 55 से 58। प्राइम मिनिस्टर्स का क्या सिलसिला था? प्राइम मिनिस्टर्स भाई आए लियाकत अली खान 1947 से 51, फिर ख्वाजा नाजिमुद्दीन, फिर मोहम्मद अली बोगरा, फिर चौधरी मोहम्मद अली, फिर हुसैन शहीद सुहरावर्दी, फिर इब्राहिम इस्माइल चंद्रीगर और फिर मलिक फिरोज खान नून।
लियाकत अली खान हमारे पास क्या थे? हमारे पास 1947 से 51 तक, फिर ख्वाजा भाई आए, फिर मोहम्मद अली बोगरा आए, फिर चौधरी मोहम्मद अली आए, हुसैन शहीद सुहरावर्दी आए, इब्राहिम इस्माइल चंद्रीगर आए और मलिक फिरोज खान नून आए। ये आपको पता होना चाहिए कि ये आपके प्राइम मिनिस्टर्स हैं, सही है, लाइन से सारे लिखे हुए, लेकिन ये आपके कोर्स का पार्ट नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं कि सर लियाकत अली खान और ख्वाजा नाजिमुद्दीन। लियाकत अली खान आपके पास फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे, फर्स्ट पीएम थे, सॉरी ये मैंने यहाँ पे गलत लिख दिया। लियाकत अली खान आपके पास क्या थे? आपके पास फर्स्ट प्राइम फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे। और ख्वाजा नाजिमुद्दीन कौन थे? Second governor general. जी जी का मतलब क्या है? Governor general. दोनों की सर्विसेज क्या है बेटा? सेम है। लेकिन आपको कुछ बातें पता होनी चाहिए जो कि मैं आपको लियाकत अली खान और ख्वाजा नाजिमुद्दीन के बारे में बता रहा हूं। देखो आपने ये समझना है कि 1947 था, 1947 से 48 भाई हमारे जिन्ना भाई चल रहे थे, उनके साथ प्राइम मिनिस्टर भी कौन थे? लियाकत अली खान। जिन्ना भाई थे जी जी गवर्नर जनरल, और हमारे लियाकत भाई कौन थे? लियाकत भाई थे प्राइम मिनिस्टर। क्या थे? Prime minister. उसके बाद जिन्ना भाई की डेथ हो गई 1948 में, फिर गवर्नर जनरल 1948 से 51 तक कौन थे? ख्वाजा नाजिमुद्दीन। कौन थे? ख्वाजा नाजिमुद्दीन। और आपके पास लियाकत अली खान कौन थे? फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर। उस वक्त भी वही प्राइम मिनिस्टर, सही है, मतलब वो प्राइम मिनिस्टर जब तक रहे जब तक ख्वाजा नाजिमुद्दीन और जिन्ना गवर्नर जनरल रहे। अब आप ये बताओगे इनकी सर्विसेज, सबसे पहली सर्विस क्या है? पहले सर्विसेज मेन चीजें पढ़ रहे हैं, फिर हम उनके बारे में भी पढ़ेंगे। सर्विसेज इनकी ये थी कि 1949 में इन्होंने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन बनाया। Objective resolution was the first step towards constitution. Constitution बनाने की कोशिश करी, कानून बनाने की कोशिश करी। इसके अंदर इन्होंने रिलीजियस फ्रीडम दिया। क्या दिया? Religious freedom. रिलीजियस फ्रीडम से यह हुआ कि जो आपके नॉन मुस्लिम्स लोग थे वो आपसे सेटिस्फाई हो गए। फिर आप ये बताओगे उलमास भी इससे खुश हो गए। मतलब इस तरीके का कॉन्स्टिट्यूशन बनाया कि कुछ हद तक क्या हुआ कि उलमास सेटिस्फाई हो गए, आपको रिलीजियस फ्रीडम भी क्या हुआ कुछ हद तक मिल गया। लेकिन हुआ ये कि भाई ये बात अभी हम क्या बता रहे, तारीफें बता रहे, अभी हम बुराई नहीं बता रहे, बाद में ये आप बताओगे ये फेल हो गया था। लेकिन 1949 में ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन आया। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के अंदर आप बताओगे रिलीजियस फ्रीडम मिला, उलमास को क्या हुआ, उलमास क्या हो गए, सेटिस्फाई हो गए। उलमास क्या हो गए बेटा, सेटिस्फाई हो गए। अभी हम फायदा बता रहे हैं ना, सर्विसेज में फायदा बता रहे हैं। फिर इनकी दुनिया के अंदर फाइनेंशियल पॉलिसीज बहुत अच्छी थी। जब इनकी फाइनेंशियल पॉलिसीज इतनी अच्छी थी, फॉरेन पॉलिसीज इतनी अच्छी थी कि आपकी इकोनॉमी इतनी स्ट्रांग हो गई कि आपका सरप्लस अमाउंट आना शुरू हो गया। मतलब आप बेहतरी पे जा रहे हो, आप पॉजिटिव पॉइंट पे जा रहे हो, तो आपका बजट क्या हो गया, सरप्लस बजट, मतलब आप पैसा ज्यादा कमा रहे हो और आपको उधार लेने की जरूरत नहीं पड़ रही। आपको हैरानगी होगी क्योंकि ये लोग क्या थे, ये लोग सिंसियर लोग थे, ये लोग पाकिस्तान के लिए काम कर रहे थे, अपने लिए काम नहीं कर रहे थे, दिल से काम कर रहे थे। तो आप क्या बताओगे, आप ये बताओगे कि 1949 में ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन आया जिसमें रिलीजियस फ्रीडम मिला, तो नॉन मुस्लिम वो हो गए, उलमा सेटिस्फाई हो गए। फिर इन्होंने फाइनेंशियल पॉलिसीज और फॉरेन पॉलिसीज इतनी अच्छी बनाई, इतनी अच्छी बनाई कि आपकी इकोनॉमी स्ट्रांग हो गई और आपके पास सरप्लस बजट आ गया, ज्यादा बजट आ गया। फिर आप ये बताओगे कि 1950 के अंदर इन्होंने एक और कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ स्टेप लिया जिसमें इन्होंने बेसिक प्रिंसिपल कमेटी बनाई। क्या बनाई? बेसिक प्रिंसिपल कमेटी बनाई, और उसके अंदर ये कहा कि मेन पावर किसके पास होगी, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये फेल हो गई। सर ये फेल क्यों हो गई? आप ये बताओगे कि बेटा बेसिक प्रिंसिपल कमेटी के अंदर कहा गया कि मेन पावर होगी सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में, जो कि पाकिस्तान मूवमेंट के खिलाफ थी। सर पाकिस्तान मूवमेंट के कैसे खिलाफ थी? आपको याद होगा जब आप लोग सेक्शन टू पढ़ते थे तो सेक्शन टू के अंदर हम एक ही रोना धोना करते थे, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी चाहिए, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी चाहिए, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी चाहिए। तो बेटा प्रोविंशियल ऑटोनॉमी का मतलब यह था कि central government can not interfere in the matters of provinces. लेकिन इस रिफॉर्म के अंदर ये लोग क्या कह रहे हैं कि हमें मेन पावर चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में, जो कि प्रोविंशियल ऑटोनॉमी के खिलाफ थी, जिसकी वजह से आप ये बताओगे कि हमारे पास ये इनका एक फेलियर भी है, ये एक इनका फेलियर है। फिर आप ये बताओगे इन्होंने प्रोडा बनाया, प्रोडा बनाया public representative officer disqualification act, public representative officer disqualification act बनाया। इन्होंने यह कहा कि जो भी गवर्नमेंट ऑफिसर होगा, आप आम बंदा, एक नॉर्मल बंदा उसके खिलाफ कंप्लेन कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं बेटा? उसके खिलाफ कंप्लेन कर सकता है। पब्लिक ऑफिसर अगर गिल्टी हुआ, अगर उसने कोई करप्शन करी होगी या उसने कोई चीज गलत करी होगी, तो हम उसको पनिश करेंगे। अब लोगों ने क्या करना शुरू कर दिया, इसका मिसयूज करना शुरू कर दिया। सर मिसयूज कैसे करना शुरू कर दिया? देखिए इसमें यह था कि अगर आप, आपको अगर कोई बंदा वो दे रहा है, रिश्वत ले रहा है आपसे, या अगर कोई बंदा आपके साथ गलत कर रहा है, आप उसकी शिकायत कर दो, उसको हटा दिया जाएगा। अब जो एलिट्स थे, जो लोग अमीर थे, उन्होंने क्या करा, उन्होंने ये करा, जैसे एक मैं यहाँ पे M Y M, M Y M मैं हूं, मैं एक गवर्नमेंट ऑफिशियल हूं, मैं नेक आदमी हूं, सही है, मैं बहुत शरीफ आदमी, मैं बहुत नेक आदमी। अब आप थे अमीर, आपको कोई उलट काम करवाना था, मैंने बोला भाई मैं ना रिश्वत लूंगा ना मैं कुछ करूंगा, मैं आपका काम नहीं करूंगा। अब आप क्या करोगे, आप मेरे ऊपर झूठा इल्जाम लगा दोगे, आप मेरे ऊपर झूठा इल्जाम लगा दोगे कि यार इस बंदे ने करप्शन करी है तो मेरा ट्रांसफर हो जाएगा या मुझे हटा दिया जाएगा और मेरी जगह कोई और बंदा आ जाएगा।
और फिर वो बंदा रिश्वत दे के काम करवा लेगा। तो प्रोडा का क्या हो रहा था? मिसयूज। आप ये बताओगे प्रोडा किसके लिए आई? To remove corruption. Public officer अगर गिल्टी होगा तो उसको पनिश की जाएगी। इसका मिसयूज हुआ बाय पावरफुल पीपल, एलिट्स ने इसका मिसयूज करा कि लोगों के ऊपर जानबूझ के फॉल्स एक्यूजेशन लगाकर, फॉल्स केसेस बनाकर उनको हटा दिया जाता था जो नेक लोग होते थे। तो ये हमारे पास इनकी सर्विसेज हैं। सर्विसेज के अंदर आप क्या बताओगे? Objective resolution, financial policies, foreign policies बहुत अच्छी थी, बेसिक प्रिंसिपल कमेटी फेल हो गई, और आप बताओगे प्रोडा क्या हो गई? फेल हो गई। तो ये हमारे पास लियाकत अली खान और ख्वाजा नासिरुद्दीन भाई हैं। अगर किसी को इसमें कोई मसला है तो वो मुझसे पूछ सकता है, और अगर किसी को कोई मसला नहीं है तो वो क्या करेगा? चिल करेगा। अब हमारे पास है मलिक गुलाम मोहम्मद। मलिक गुलाम मोहम्मद जो थे वो आपके पास थे third governor general. Governor general आपके पास सिर्फ कोर्स का पार्ट है, प्राइम मिनिस्टर में लियाकत अली खान है, जिनकी सर्विसेज क्या है वो आपके पास सेम है। अब आप ये बताओगे मलिक गुलाम मोहम्मद भाई के दौर में क्या मसले आए और उन्होंने क्या कारनामे करे। अब मलिक गुलाम, अच्छा अभी मैं आपको कहानियां नहीं समझा रहा कौन किसको हटाकर आया किस तरीके से, अभी मैंने कहानियां नहीं समझाई, इनके दौर में क्या हुआ, इनका क्या सवाल आएगा वो समझा रहा हूँ। मलिक गुलाम मोहम्मद के बारे में आप ये बताओगे कि इनके दौर के अंदर 1951 से लेके 55 तक ड्राउट्स आते हैं। ड्राउट्स का मतलब ये है कि बारिशें और नहीं हो रही थी, जिसकी वजह से क्या होता है कि शॉर्टेज ऑफ फूड हो जाती है। जैसे ही शॉर्टेज ऑफ फूड होती है तो लोग आ जाते हैं रोडों पर और रोड प्रोटेस्ट करना शुरू हो जाते हैं। आपको पता है जैसे कोविड के अंदर हुआ था, लोगों को खाना नहीं मिल रहा था तो किस तरीके से प्रॉब्लम्स और हो रही थी, तो लोगों को गुस्सा आया, लोगों ने प्रोटेस्ट करा। मलिक गुलाम मोहम्मद ने फौरन भीख मांग ली। कहां से भीख मांगी? एमजीएम। मलिक गुलाम मोहम्मद ने एड मांगी फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया एंड यूएसए, और उधर से हमें मिलियंस ऑफ टन्स क्या आया, आटा आया, जिससे उन्होंने उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया। तो ये इनका सक्सेस में काउंट होगा। ड्राउट्स आए, शॉर्टेज ऑफ फूड हुई, लोगों ने प्रोटेस्ट करा, प्रोटेस्ट करा तो मलिक गुलाम मोहम्मद ने फौरन भीख मांग ली और क्या आ गया, आटा आ गया। फिर आप ये बताओगे कि उलमाज भी प्रोटेस्ट कर रहे थे इनके जमाने में। उलमाज ये प्रोटेस्ट कर रहे थे और डिमांड कर रहे थे कि जो अहमदीज हैं, जो कादियानी है, उनको आप नॉन मुस्लिम्स डिक्लेयर कर दो। क्या कर दो? जो कादियानीज है उनको नॉन मुस्लिम डिक्लेयर कर दो, क्योंकि अहमदीज और जो कादियानीज होते हैं उनका ये सिलसिला होता है कि उनका ये मानना है कि holy prophet is not the last prophet, और हमारा कुरान कहता है कि Muhammad is the prophet and the seal of prophets. तो वो लोग डिक्लेयर क्या कहा, लोगों ने डिमांड करी उलमाज ने कि इनको नॉन मुस्लिम्स डिक्लेयर करो, तो नहीं हो रहा था।
फिर आप ये बताओगे कि फॉरेन मिनिस्टर जफरुल्लाह खान भी कादियानी था, इन्होंने कहा कि उसको भी क्या करो, हटाओ। तो हमारे पास क्या है, आप ये बताओगे कि उलमास क्या कर रहे थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे। उलमास प्रोटेस्ट ये कर रहे थे और डिमांड कर रहे थे कि जो कादियानी है उनको नॉन मुस्लिम डिक्लेयर करो और जो फॉरेन मिनिस्टर जफरुल्लाह खान है वो कादियानी है उसको क्या करो, रिमूव करो। तो ये उलमास क्या कर रहे थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे। तो ये इनके इनके दौर में ये बुरी चीज हो रही थी। फिर आप ये बताओगे कि मलिक गुलाम मोहम्मद से ये प्रोटेस्ट और सॉल्व नहीं हो पाए तो इन्होंने क्या मांग लिया, मिलिट्री सपोर्ट। मिलिट्री सपोर्ट मांगा which sowed the seeds for future martial law, जिसकी वजह से फ्यूचर में मार्शल लॉ लगेगा। क्योंकि देखो ना ये मिलिट्री से सपोर्ट मांगता ना मिलिट्री को ये बात लगती, ये इनके बस की बात नहीं है। आपको ये बात बता दूं कि देखें इनका रूल चल रहा है 1951 से 55 तक। इन्होंने एंड में जब प्रॉब्लम बहुत ज्यादा बढ़ गई इन्होंने मिलिट्री से मेहनत मदद मांग ली और बाद में मिलिट्री को ये बात पता चल गई कि भाई सिविलियंस के बस में नहीं है, 1958 में मार्शल लॉ लग जाएगा। तो हमारे पास ये है कि इनकी वजह से ना ये मदद मांगते ना फ्यूचर में मार्शल लॉ लगता, क्योंकि जब मार्शल लॉ लगता है तो बेटा लोग तो सुधर जाते हैं लेकिन मुल्क की बदनामी बहुत होती है। फिर आप ये बताओगे कि इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन पे बिल्कुल वर्क नहीं करा। अगर मैं लियाकत अली खान और ख्वाजा नाजिमुद्दीन की बात करूं तो उन्होंने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, उन्होंने बेसिक प्रिंसिपल कमेटी पे काम करा, इन्होंने काम ही नहीं करा, इन्होंने सिर्फ टोपी ड्रामेबाजियां करी। तो ये हमारे पास कौन है, मलिक गुलाम मोहम्मद। मलिक गुलाम मोहम्मद के बारे में क्या पढ़ा बेटा, दाऊद साहिब के दौर में लोगों ने प्रोटेस्ट करा, इन्होंने फॉरेन भीख मांग ली ऑस्ट्रेलिया और यूएसए से। उलमास प्रोटेस्ट कर रहे थे कि कादियानी और को क्या करो, डिक्लेयर करो non Muslim. Foreign minister Zafarullah Khan क्या करो, उसको रिमूव करो। एमजीएम ने क्या कर लिया, मलिक गुलाम मोहम्मद ने मिलिट्री सपोर्ट मांग लिया, जिसकी वजह से क्या हुआ कि सक्सेसफुल नहीं हुए और कॉन्स्टिट्यूशन पे इन्होंने बिल्कुल वर्क नहीं करा। फिर हमारे पास है इस्कंदर मिर्जा भाई। इस्कंदर मिर्जा भाई आए थे 1955 से लेकर 58 तक। इस्कंदर मिर्जा भाई क्या होता है कि 1955 में एक स्कीम बनाते हैं जिसका नाम था वन यूनिट स्कीम। इस वन यूनिट स्कीम के अंदर ये कहते हैं कि वेस्ट पाकिस्तान और ईस्ट पाकिस्तान दोनों एक एक प्रोविंस काउंट होंगे। अगर मैं वेस्ट पाकिस्तान की बात करूं तो वेस्ट पाकिस्तान के अंदर चार प्रोविंसेस मेन है, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और आपका केपी के। इन्होंने कहा कि जितने प्रोविंसेस हैं और प्रिंसली स्टेट्स हैं उन सबको मैं एक प्रोविंस काउंट करूंगा। आपका एक प्रोविंस होगा वेस्ट पाकिस्तान और आपका एक प्रोविंस होगा ईस्ट पाकिस्तान, ये इन्होंने कहा। जब इन्होंने ये बात कही तो वन यूनिट स्कीम की वजह से इन्होंने कहा कि सीट्स क्या होंगी, इक्वल। ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान की सीट्स क्या होंगी, इक्वल। जैसे ही इन्होंने ये बात कही तो ईस्ट पाकिस्तान को आ गया गुस्सा। ईस्ट पाकिस्तान ने कहा ये क्या बात हुई, हमारी पॉपुलेशन ज्यादा है, हमारी सीट्स भी क्या होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए, हमारी मेजोरिटी ऑफ सीट्स होनी चाहिए। तो ये आपके पास वन यूनिट स्कीम कुछ हद तक क्या हो सकी, सक्सेसफुल, लेकिन ज्यादा सक्सेसफुल नहीं हो सकी। फिर आप ये बताओगे कि 1956 के अंदर he was the first person to make the first constitution of Pakistan. आपका पहला कॉन्स्टिट्यूशन 1956 में बनता है जिसके पीछे सिकंदर मिर्जा थे।
उसके बाद आप ये बताओगे कि इनका रूल फिर बहुत बुरा चलता है। 1957 से लेके 58 तक ये तीन प्राइम मिनिस्टर्स एक साल के अंदर डिसमिस कर देते हैं, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है और आर्मी ये बात रियलाइज कर लेती है कि इनके बस की बात नहीं है, जिसकी वजह से 1958 में क्या लग जाता है, मार्शल लॉ लग जाता है। तो ये इनके दौर की बातें हैं। कंक्लूजन में क्या बताओगे, सबने बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट करा, लेकिन लियाकत अली खान या फिर ख्वाजा नाजिमुद्दीन ने सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करा। तो जब आपके पास बेटा 14 मार्क का सवाल आएगा तो उसमें या तो लियाकत अली खान दिया हुआ होगा या ख्वाजा दिया हुआ होगा, दोनों एक साथ नहीं हो सकते। सर आप झूठ कह रहे हैं बेटा, मैं अभी आपको दिखाता हूं ताकि आप लोगों की जिंदगी क्या हो जाए बेटा, आसान हो जाए। तो हम जल्दी से इसके आंसर्स देखते हैं कि सर इसके सवालात कैसे आते हैं और किस तरीके से हमें उसके आंसर्स लिखने हैं। बेटा 1 यूनिट स्कीम आई 1955 के अंदर, उसके अंदर यह कहा गया कि ईस्ट बंगाल, अ, ईस्ट पाकिस्तान आपका एक प्रोविंस है जो कि बांग्लादेश है, और वेस्ट पाकिस्तान आपका क्या है, एक प्रोविंस है। उन्होंने यह कहा कि भाई दोनों आपके एक एक प्रोविंस है, और प्रोविंस के बाद इन्होंने ये चीज कही कि हमारे पास क्या होगा, दोनों की सीट्स इक्वल होंगी। वेस्ट पाकिस्तान, ईस्ट पाकिस्तान जो कि बांग्लादेश वाली साइड है, उन्होंने कहा भाई क्यों ऐसा क्यों होगा, हम तो भाई ज्यादा है, हमारी सीट ज्यादा होनी चाहिए, तो वो रिजेक्ट हो गई, लेकिन कुछ हद तक सक्सेसफुल हो गई, कुछ हद तक उसने ठंडा कर दिया। अब यहाँ पे सवाल देखें, Which of the following contributed the most to the Pakistan domestic policy between 1948 and 59? ख्वाजा भाई सही है, ये ख्वाजा भाई आपके क्या है गवर्नर जनरल, मलिक गुलाम मोहम्मद आपके गवर्नर जनरल, सिकंदर मिर्जा आपके गवर्नर जनरल। सबसे पहले ख्वाजा की सर्विसेज बताएं, ख्वाजा की सर्विसेज क्या बताएं। Khwaja Nazimuddin was made the governor general in 1948. He made the first move towards constitutional development with his objective resolution in 1949, which consisted on the principle of Islam, freedom and religious tolerance, as it stated that not only Muslims will be able to lead their lives according to Islamic principle, but other religious groups should be able to practice their own religion. Hence, it was a success of Khwaja part, as it enabled him to deflect criticism from ulmas who said the new state was not Islamic enough, as it satisfied the ulmas. During his time, Khwaja was able to draft such financial policies due to which he managed to keep the economy going. It was a success on his part as he was able to produce surplus budgets for the new state.
Basic Principle Committee in 1950 provided with clause for drafting of a constitution. However, it attracted much criticism as it contained clauses which gave more power to federal government and head of state, resulting in limited power given to provincial politicians, which angered them as it was against the Pakistan movement stood for provincial autonomy. During his uh, tenure, PRODA, Public and Representative Officer Disqualification Act was introduced with the aim of eliminating corruption as it gave the power of Governor General or provincial governors to initiate inquiry by judges against public office holders and if found guilty can be removed from position. However, it was criticized by many as against Jinnah's democratic vision and was used by ruling elites to threaten opposition public officers holders to be silent. फिर हमारे पास है however others contributed towards the domestic policy. There was shortage of food during the region uh, during the reign of uh, MGM due to severe droughts. At first, the government was slow to address the situation and there were protests against the government. And soon he was able to get a million tons wheat from Australia and USA, which helped to eliminate these four uh, shortages and people calmed down. There were uh, also protests on religious lines as many ulmas demanded that all Ahmadis, Qadiani should be uh, dis- uh, declared non-Muslims and should also remove from senior posts, including Foreign Minister Zafarullah Khan. But the government of Malik Ghulam Muhammad was unable to deal with these protests and at last called for military assistance to curb them, which was a failure on part of Ghulam Muhammad as he dragged in military to deal with political affairs and sowed the seeds of future martial law. Due to these problems, little constitution development could take place. फिर हमारे पास है Sikandar Mirza became the fourth Governor General of Pakistan after the resignation of MGM in 1959. Later it became the first president of Pakistan 1956. अब बहुत सारे बच्चे को ये बात समझ नहीं आएगी बेटा 1956 का जब कॉन्स्टिट्यूशन आया था तो गवर्नर जनरल का टाइटल प्रेसिडेंट पे शिफ्ट हो गया था। किस पे शिफ्ट हो गया था? प्रेसिडेंट पे। Later it became the first president of Pakistan 1956 after the introduction of the constitution of 1956. Iskandar Mirza passed the one unit scheme according to which four provinces of West Pakistan including 10 princely states were unified together to make one province known as the West Pakistan. Now, Pakistan comprised of two provinces, East and West. It was important as it helped to resolve the constitution issue of division of seats in the assembly, as now seats were equally divided between East and West. Made in the constitution. The policy meant that East Pakistan could not gain a majority in the assembly. Iskandar Mirza, तो इससे क्या हुआ, लोग वो नाराज हो गए। Iskandar Mirza removed three prime minister in the short period of one year 1957 to 58, which created political instability and provided a reason to Ayub Khan to impose martial law in 1958 to restore stability. It was due to poor leadership Iskandar Mirza that Pakistan had to suffer from uh, martial law for the coming 11 years. In my opinion, Khwaja's contribution was more important. सही है, या तो ख्वाजा की सबसे बोले या लियाकत अली खान। फिर हमारे पास एक और दफे सवाल आया, अब देखो इसमें लियाकत दिया हुआ है, सर्विसेज पूरी वही लिखोगे, सेम लिखोगे, सही है, सिर्फ नाम क्या कर दोगे, चेंज कर दोगे। बाकी आपके पास क्या है, आ, मलिक गुलाम मोहम्मद और सिकंदर मिर्जा। तो ये हमारे पास देखो जब सवालात आते हैं ना तो आपने ये बात समझनी है कि एग्जामिनर आपसे खेलने जाए उससे पहले एग्जामिनर से आप खेलोगे। अगर कोई बंदा ये कह देना कि मोहम्मद अली बोखरा पे सवाल आया हुआ है तो मुझे उसका नंबर दे देना, मैं उसको क्या करूंगा खुद समझा दूंगा। और अगर आपको सर आप झूठ बोल रहे होंगे, आप बहुत।
ऊंची चीज है। आप जाओ Olevel Pakistan Studies का सिलेबस खोलो, पाकिस्तान स्टडीज के सिलेबस में सिलेबस आउटलाइन में जाओ, उधर क्लियरली मेंशन है कि prime minister only Liaquat Ali Khan is a part of your course. बेटा ये सारे पास्ट पेपर्स आप लोगों के पास रिकॉर्डिंग्स हैं, रिकॉर्डिंग आप लोगों की ग्रुप डिस्क्रिप्शन के अंदर है, उस रिकॉर्डिंग में आप लोग एक्सेस लें, मेरे असिस्टेंट को मैसेज करें, वो आप लोगों को एक्सेस देंगे। एक्सेस देने के बाद आप लोगों के पास ये सारे पास्ट पेपर्स ड्राइव फोल्डर में अपलोड हुए हुए हैं विद सॉल्यूशन, तो आपने टेंशन लेने की तो जरूरत ही नहीं है ना। अच्छा भैया, अब हमारे पास क्या है, देखें ये तो हमने पढ़ ली कि किस तरीके का सवाल आएगा, 14 मार्क का हमने सर्विसेज लिखनी है, लेकिन हमें कुछ एक्स्ट्रा चीजें भी पता होनी चाहिए कि इनके दौर में किस तरीके से रूलिंग हुई। सही है, सबसे पहले देखें मैं ख्वाजा नाजिमुद्दीन की बात कर लेता हूँ। ख्वाजा नाजिमुद्दीन आपके पास क्या थे, ईस्ट पाकिस्तान से थे। आप ये बताओगे ये बड़ा शरीफ आदमी था, हॉनेस्ट एंड गॉड फेयरिंग पर्सन, ये सेकंड गवर्नर जनरल था पाकिस्तान का और after the death of Quaid Azam. अब आप ये बताओगे कि ख्वाजा नाजिमुद्दीन को हटाया कैसे? मलिक गुलाम मोहम्मद, क्या थे? मलिक गुलाम मोहम्मद, उन्होंने इनको हटाया था। अच्छा, पहले तो ये हमारी ये कहानी हो गई कि भाई इनके दौर में क्या-क्या काम हुए, वो सारी चीजें। दूसरी चीज देखो अब हुआ क्या, जैसे ही लियाकत अली खान की डेथ हुई 1951 के अंदर, जो फाइनेंस मिनिस्टर थे मलिक गुलाम मोहम्मद, फाइनेंस मिनिस्टर थे मलिक गुलाम मोहम्मद, जो कि गवर्नर जनरल बाद में बने, लेकिन पहले क्या थे, फाइनेंस मिनिस्टर। फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा कि आप है ना क्या करें, आप प्राइम मिनिस्टर बन जाएं। आप क्या बन जाए, प्राइम मिनिस्टर बन जाए, क्योंकि लियाकत अली खान के बाद प्राइम मिनिस्टर की जरूरत है, आप प्राइम मिनिस्टर बन जाए, मैं गवर्नर जनरल बन जाता हूं। मतलब मुझे सब आता है, मतलब चूना लगाया, प्रो लेवल का चूना लगाया, क्योंकि ये ईस्ट पाकिस्तान से जुल्म करना था। लियाकत अली खान को, लियाकत अली खान की जैसी डेथ हुई, मलिक गुलाम मोहम्मद ने कहा कि आप हट जाएं, मैं गवर्नर जनरल बन जाता हूं, आप प्राइम मिनिस्टर बन जाएं, मुल्क की बेहतरी के लिए काम करेंगे। लेकिन मलिक गुलाम मोहम्मद ने मुल्क की धज्जियां उड़ा दी। फिर आप ये बताओगे कि होता यह है कि इनके दौर में और क्या चीज होती है ना, ये क्या बन गए, पहले ये गवर्नर जनरल थे, गवर्नर जनरल के बाद ये डिमोट हो गए और ये क्या बन गए, प्राइम मिनिस्टर। और साथ में गवर्नर जनरल कौन है, मलिक गुलाम मोहम्मद। आपने ये बात पढ़ी थी कि मलिक गुलाम मोहम्मद के दौर में ड्राउट से इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स आई, प्रोटेस्ट आए। जब ये सारी प्रॉब्लम आई ना, तो सारा का सारा ड्रामेबाजी, सारे की सारी ड्रामेबाजी इन्होंने किसके ऊपर डाल दी, इन्होंने डाल दी इसके ऊपर, ख्वाजा के ऊपर डाल दी। मतलब इन्होंने पहले क्या करा, मलिक गुलाम मोहम्मद बहुत ही बेशरम आदमी था, मलिक गुलाम मोहम्मद ने क्या करा, पहले इनको प्राइम मिनिस्टर बनाया, खुद गवर्नर जनरल बन गया। फिर उसके बाद क्या करा, जितना उनके दौर में क्राइसिस आया ना, सारा इल्जाम किसके ऊपर डाल दिया कि ख्वाजा तुम प्राइम मिनिस्टर हो, तुम्हारी वजह से ये हुआ है। अवाम को ये शो करा कि ये प्राइम मिनिस्टर बकवास है। In 1953 Pakistan faced a severe food crisis and economic problems leading to civil unrest which was exploited by religious elements that wanted Qadianis to be declared as non-Muslims. During his rule, Ahrar party demanded that Qadianis should be declared as non-Muslims and they should be removed from key posts of Pakistan.
including Sir Zafarullah Khan, foreign minister of Pakistan. The government of Nazimuddin was criticized for lacking firmness in law and order and dealing with economic situation. So Malik Ghulam Muhammad dismissed Khwaja. Khwaja को उसने हटा दिया। ख्वाजा के बाद वो किसको लाया? मोहम्मद अली बोगरा को लाया। किसको लाया बेटा? मोहम्मद अली बोगरा। आपने समझना है, देखो पहला प्राइम मिनिस्टर कौन थे? लियाकत भाई। लियाकत भाई बड़े अच्छे आदमी थे। लियाकत भाई की जैसी ही डेथ हुई तो अब प्राइम मिनिस्टर कौन बना? ख्वाजा नाजिमुद्दीन। हालांकि वो गवर्नर जनरल थे, मलिक गुलाम मोहम्मद ने बोला मैं गवर्नर जनरल बन जाता हूँ, आप क्या बन जाओ? Prime minister. फिर जब उनके दौर में बुरी चीज आई, सारा टोपी ड्रामा ख्वाजा नाजिमुद्दीन के ऊपर डाला, फिर उन्होंने बनाया मोहम्मद अली बोगरा को। किसको बनाया? मोहम्मद अली बोगरा को बनाया। तो ये हमारे पास कहानी है कि क्या हुआ। उसके बाद मलिक गुलाम मोहम्मद की बारी आई। मलिक गुलाम मोहम्मद ने तो ड्रामेबाजी आदमी था। आप ये बताओगे कि भाई सबसे पहले ये क्या थे, ये फर्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर थे। उसके बाद आप ये बताओगे कि इन्होंने इकोनॉमी और का पूरा मॉडल वॉडल बनाया। उसके बाद क्या हुआ कि इन्होंने एक इंटरनेशनल इस्लामिक कॉन्फ्रेंस भी रखी। फिर आप ये बताओगे कि लियाकत अली खान की डेथ के बाद मलिक गुलाम मोहम्मद ने उनको हटा दिया। हटाने के बाद इन्होंने क्या करा, अब आपने समझना है। इन्होंने मोहम्मद अली बोगरा को हायर कर लिया। जैसे ही मोहम्मद अली बोगरा को हायर करा तो मोहम्मद अली बोगरा, देखो जैसा हम करते हैं ना वैसा हमें भरना पड़ता है। इसने ख्वाजा नाजिमुद्दीन के साथ गलत करा था, किसने? मलिक गुलाम मोहम्मद ने। तो मलिक गुलाम मोहम्मद के साथ भी गलत हो रहा है। अब उसने किसको हायर करा? मोहम्मद अली बोगरा को। ये भाई बाहर गए हुए थे, ये जैसे ही बाहर गए हुए थे ना तो मोहम्मद अली बोगरा ने क्या करा, मोहम्मद अली बोगरा, देखो कहानी को आपने गौर से समझना है, बड़ा कंफ्यूजिंग चीज है। देखो सबसे पहली चीज थी जिना गवर्नर जनरल था, जिना भाई हो गए अल्लाह को प्यारे। उसके बाद आपको ये बात बताए लियाकत अली खान कौन थे? Prime minister. Liaquat Ali Khan prime minister थे 1948 से 51, सही है। और आपके पास जब तक ख्वाजा नाजिमुद्दीन क्या थे? Governor general. जैसे ही लियाकत अली खान की डेथ हुई तो ख्वाजा नाजिमुद्दीन बन गए प्राइम मिनिस्टर और आपके मोहम्मद अली मलिक गुलाम मोहम्मद क्या बन गए? आपके गवर्नर जनरल बन गए। मलिक गुलाम मोहम्मद जब गवर्नर जनरल बने, उनके उसमें शुरुआत में मसला है 1953 का था, उन्होंने सारा टोपी ड्रामा ख्वाजा नाजिमुद्दीन के ऊपर डाला, ख्वाजा नाजिमुद्दीन को हटा दिया प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट से भी। अब आ गए मोहम्मद अली बोगरा प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट पे। जैसे ही मोहम्मद अली बोगरा प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट पर आए तो मोहम्मद अली बोगरा को ये बात पता थी कि गवर्नर जनरल मुझे कभी भी हटा सकता है। तो मोहम्मद अली बोगरा ने क्या करा, मोहम्मद अली ये बाहर गए हुए थे, मलिक गुलाम मोहम्मद कहीं बाहर उस पर गए हुए थे टूर पर। मोहम्मद अली बोगरा ने क्या करा, मलिक गुलाम मोहम्मद की पावर कम करने की कोशिश करी। क्या करने की कोशिश करी? पावर कम। जैसे ही ये बात मलिक गुलाम मोहम्मद को पता चली, उसने क्या करा, उसने पूरी असेंबली को डिसमिस कर दिया। क्या कर दिया? पूरी की पूरी असेंबली को डिसमिस कर दिया। और असेंबली को डिसमिस करने के बाद इसने क्या करा, पूरी अपनी असेंबली लाया, ओबीडियंट असेंबली लाया और उसके बाद वापसी मोहम्मद अली बोगरा को पपेट रूलर बना दिया। मतलब डिसमिस करा, डिसमिस करने के बाद वापसी बोगरा को लाया, लेकिन बंदे अपने लाया।
तो उससे क्या हुआ कि बोगरा के पास अब पावर ही खत्म हो गई। तो क्योंकि असेंबली में देखो, जैसे अभी आप लोगों ने बात सुनी होगी कि जब इमरान खान को हटाया तो असेंबली में वोट हुआ ना कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट कि भाई हम इससे सेटिस्फाइड नहीं है, इसको हटाओ। तो इसी तरीके से असेंबली में बंदे चाहिए होते हैं। इसने क्या करा, इसने मोहम्मद अली बोगरा ने जब इसकी पावर कम करने की कोशिश करी मलिक गुलाम मोहम्मद की, तो मलिक गुलाम मोहम्मद ने बोगरा को हटाया, इस असेंबली को डिसमिस करा, अपने बंदे लाया, और अपने बंदे लाने के बाद फिर क्या बनाया, प्राइम मिनिस्टर बोगरा को बनाया। तो अब बोगरा कुछ भी नहीं कर सकता, क्यों? क्योंकि बंदे तो सारे उसके असेंबली के अंदर। तो आप ये बताओगे कि when Bogra attempted to lessen the power of governor general via parliament, so he dismissed Constituent Assembly as well in 1954। इसके दौर में कोई अच्छी चीजें भी, जैसे कि ये आप लोग कहाँ पे पढ़ोगे, जब मैं आप लोगों को रिलेशंस करवाऊंगा सेक्शन 3 के बाद, तो 1954 के अंदर हम सीटो के मेंबर बने थे, South East Asian Treaty Organisation. फिर आप ये बताओगे कि हमने बगदाद पैक्ट, जिसको हम सेंटो भी कहते हैं, वो हमने क्या करा था, साइन करा था। फिर आप ये बताओगे 1955 के अंदर इनको थोड़ी सी बीमारी हो जाती है और फिर ये क्या कर देते हैं, रिजाइन कर देते हैं और सिकंदर मिर्जा आ जाता है। अब सिकंदर मिर्जा क्या बन गए, गवर्नर जनरल बन गए। आप ये बताओगे कि ये शुरू के अंदर क्या थे, ये शुरू के अंदर आपके पास डिफेंस सेक्रेटरी थे सिकंदर मिर्जा। फिर आप ये बताओगे कि इन्होंने काफी चीजें देखी, जैसे इंडो पाक वॉर जो शुरू में 1947 में थोड़ी बहुत थी, वो इन्होंने देखी। फिर बलोचिस्तान इशू आया था शुरू के अंदर, वो इन्होंने देखा। फिर आप ये बताओगे कि fourth and last governor general थे, इन्होंने अपनी सारी सर्विसेज दी। उसके बाद आप ये बताओगे सर्विसेज देने की वजह से इनके दौर में कुछ चीजें भी, इनके दौर के अंदर बहुत ज्यादा मसले आए और मसले आने की वजह से इन्होंने काफी ज्यादा प्राइम मिनिस्टर्स को क्या करा, निकाला। जब काफी ज्यादा प्राइम मिनिस्टर को निकाला तो आप ये बताओगे कि इस्कंदर मिर्जा से कंट्रोल नहीं हो रहा था, इस्कंदर मिर्जा के खिलाफ काफी लोग जमा हो गए थे, जिसकी वजह से इन्होंने पहला मार्शल लॉ पाकिस्तान के अंदर लगा दिया और अयूब खान को चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बना दिया। और ये क्या लग गया आपके पास, मार्शल, मार्शल लॉ लग गया। तो ये हमारे पास पूरी कहानी है गवर्नर जनरल्स की, सही है। बाकी हमारे पास ये प्राइम, प्राइम मिनिस्टर्स भी हैं। अगर आप लोगों को जैसे थोड़ी सी इंफॉर्मेशन चाहिए हो तो आप लोग आ, वो भी पढ़ सकते हो, प्राइम मिनिस्टर्स भी पढ़ सकते हो, ताकि आप लोगों को एक आइडिया हो जाए कि यार किस तरीके से हमारे पास सारी चीजें हैं, सही है। तो होपफुली आप लोगों को यहाँ तक की कहानी समझ आ गई होगी। अब आप लोगों के पास क्या-क्या सवालात आएंगे वो सवालात गौर से देख लो। सवाल आएगा, why was it difficult to agree on a new constitution in 1950? 1950 के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशन आया, कौन सा आया था? बेसिक प्रिंसिपल कमेटी आया था। अब उसमें why it was difficult to agree on a new constitution in 1950, उसकी आपसे वजह पूछी गई है। जब आपसे वजह पूछी गई है तो देखो अगर सवाल आ जाए, सवाल को घुमा के भी आ सकता है। सवाल अगर ये आ जाए why, why basic principle committee was rejected, या सवाल आ जाए why was it difficult to agree on a new constitution, दोनों का आंसर क्या रहेगा? सेम।
आप ये बताओगे basic principle committee was rejected by East Pakistan. Why it was rejected? क्योंकि ईस्ट पाकिस्तान की पॉपुलेशन 54% थी and they wanted at least equal seats, at least equal seats as West Pakistan. लेकिन बेसिक प्रिंसिपल कमेटी के अंदर ईस्ट पाकिस्तान की सीट्स कम थी, जिसकी वजह से क्या हो गया, रिजेक्ट हो गया। एंड बेसिक प्रिंसिपल कमेटी के अंदर उर्दू को नेशनल लैंग्वेज बनाया गया नहीं, अ, वो बनाया गया, उनको उर्दू नेशनल लैंग्वेज नहीं चाहिए थी, that's why it was rejected. आप क्या बताओगे बेसिक प्रिंसिपल कमेटी क्यों रिजेक्ट हुआ? क्योंकि ईस्ट पाकिस्तान की पॉपुलेशन 54% थी, they wanted at least equal seats, कम से कम इक्वल सीट्स तो दो, लेकिन इक्वल सीट्स भी नहीं थी बेसिक प्रिंसिपल कमेटी के अंदर। तो उर्दू आपके, आप क्या बताओगे कि उर्दू भी, अ, नेशनल लैंग्वेज उनको नहीं चाहिए थी, उनको बंगाली चाहिए थी, जिसकी वजह से इट वाज रिजेक्टेड। दूसरा आपके पास क्या रीजन है कि आप ये बताओगे कि पॉलिटिशियंस जो थे उन्होंने ओपोज करा बेसिक प्रिंसिपल कमेटी को, क्योंकि आपने बेसिक प्रिंसिपल कमेटी में पढ़ा कि मेन पावर्स किसके हाथ में थी, सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में थी, which was against Pakistan movement. क्योंकि पाकिस्तान मूवमेंट के अंदर ये कही गई थी कि provincial autonomy, provincial autonomy, provinces के पास पावर होनी चाहिए। तो आप ये बताओगे कि पॉलिटिशियंस ने ये बात को क्या करा, ओपोज करा, स्पेशली कौन, प्रोविंशियल। आप ये बताओगे बीपीसी क्या है, basic principle committee, main powers किसके हाथ में थी बेटा, फेडरल गवर्नमेंट के हाथ में थी, सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में थी। तो लोगों ने ओपोज करा कि यार तुम पाकिस्तान मूवमेंट के अगेंस्ट आ रहे हो। तीसरी बात आप क्या कराओगे कि बेसिक प्रिंसिपल कमेटी ने रिलीजन पे बहुत कम फोकस करा, दैट्स वाई उलमास ने क्रिटिसाइज करा एंड इट फेल्ड। ये क्या हो गई, फेल हो गई। तो अगर आपके पास सवाल आ जाए कि why basic principle committee was rejected, या सवाल आ जाए why was it difficult to agree on a new constitution in 1950, तो आप बुराइयां बताना शुरू कर दोगे। बेसिक प्रिंसिपल कमेटी के अंदर जो सीट्स थी वो ईस्ट पाकिस्तान को कम दी गई, ईस्ट पाकिस्तान की पॉपुलेशन 54% थी, they wanted at least equal seats, लेकिन उनको इक्वल सीट्स भी नहीं दी गई। उर्दू उनको नेशनल लैंग्वेज नहीं चाहिए थी, उनको बंगाली चाहिए थी, जिसकी वजह से हम एग्री नहीं कर पाए। दूसरा रीजन क्या है, पॉलिटिशियंस ने इसलिए अपोज करा क्योंकि बेसिक प्रिंसिपल कमेटी के अंदर मेन पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में थी। आप ये बताओगे कि प्रोविंस की पावर कम थी, that's why it was rejected, क्योंकि सेक्शन 2 में आप रोते हुए आए थे कि हमें प्रोविंसेस की पावर चाहिए, प्रोविंसेस की पावर चाहिए। तीसरी बात आप ये बताओगे बेसिक प्रिंसिपल कमेटी पे रिलीजन पे फोकस नहीं किया गया, जिसकी वजह से उलमाज ने इसको काफी ज्यादा क्रिटिसाइज करा and that's why it failed. अब सर इसका सवाल कैसे आएगा और इसका आंसर हम कैसे लिखेंगे? तो बेटा ये कचरा सवाल है और कचरे सवाल का आपको मतलब पता है कि पेपर में ये एक ही दफा आया है। तो हमारे पास ये पेपर में कहां पर आया है वो हम देख लेते हैं।
अब ये हमारे पास सवाल है जो कि पेपर में आया था। Why was it difficult to agree on a new constitution? East Pakistan disagreed with the draft proposals of Basic Principle Committee in 1950 because it felt that its people were underrepresented, especially given its large population, as they were 54% of to- total population, as it wanted representation at least equal to each of West Pakistan province. It also objected to Urdu being the main language given its use of Bengali. उसके बाद हमारे पास क्या है? There was opposition from local and provincial politicians as they had no input under the proposals of approving of the power of the head state. उसके बाद आप ये बताओगे and central government. Religious groups also objected as the new constitution would put enough emphasis would not put enough emphasis on Islam, and they argued that Pakistan should be governed on Islamic principles. Since there was so much opposition to these proposals, L. Uh, Liaquat Ali Khan felt it needed further consideration, resulting in constitutional crisis. तो ये आपके पास एक कचरा सवाल है। एक और हम सवाल देख लेते हैं। ये कचरे सवाल मैं इसलिए करवा रहा हूं बेटा, पेपर में आ जाएंगे ना, फिर क्या करोगे, बोलोगे अल्लाह अकबर हमने कैसे कचरा सर से पढ़ा था, हमने ऐसे सर से पढ़ा था जिन्होंने हमें कुछ नहीं कराया, तो बाद में मुझे उल्टा उल्टा पुल्टा कहते रहो, तो बेहतर ये नहीं है कि हम प्रैक्टिस कर लें। Why there was constitutional crisis in 1954 to 55। आप ये बताओगे कि जिन्ना की डेथ होती है 1948 में, लियाकत अली खान की डेथ होती है 1951 के अंदर। After death of these two leaders constitutional crisis आए क्योंकि आपके पास कोई मेन लीडर नहीं था, आपके पास कोई अच्छा लीडर नहीं था, जिसकी वजह से आपके पास कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस आए 1954 से लेकर 55 तक। फिर आप ये बताओगे कि दूसरा रीजन क्या है, ये 1953 के अंदर मलिक गुलाम मोहम्मद डिसमिस कर देता है ख्वाजा को और बोगरा को अपॉइंट करता है। और बोगरा क्या था, इनएक्सपीरियंस बंदा था, डिप्लोमेटिक था, चालाक आदमी था, तो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में कोई एफर्ट्स ही नहीं करी। सवाल क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन क्राइसिस क्यों आए? तो इसलिए आए क्योंकि कोई अच्छा लीडर नहीं आया जिन्ना लियाकत अली खान के बाद। 1953 के अंदर जब ख्वाजा को आप हटा रहे हो, देखो अगर आप एक प्राइम मिनिस्टर हटा रहे हो और आप दूसरा प्राइम मिनिस्टर ला रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, आपके पास कॉन्स्टिट्यूशन क्राइसिस आएंगे ना, और क्या आएगा। तो बोगरा जो था वो क्या था, इनएक्सपीरियंस था, तो कॉन्स्टिट्यूशन में डिले आया। फिर आप क्या बताओगे कि 1954 के अंदर बोगरा ने ट्राई करा, बोगरा ने क्या ट्राई करा कि आपके पास वो क्या कर दे, गवर्नर जनरल की पावर किसी भी तरीके से कम कर दे, गवर्नर जनरल की पावर किसी भी तरीके से कम कर दे। मलिक गुलाम मोहम्मद जब वापसी आया तो उसने बोगरा को क्या कर दिया था, डिसमिस कर दिया, उसने असेंबलीज को डिसॉल्व कर दिया। अगर आपकी असेंबलीज ही डिसॉल्व हो जाएंगी तो कॉन्स्टिट्यूशन कहां से बनेगा, कानून कहां से बनेगा, इसलिए कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस आए। फिर आप ये बताओगे कि 1955 में वन यूनिट स्कीम आती है, दोनों प्रोविंसेस को इक्वल सीट्स दी जाती हैं, ईस्ट पाकिस्तान की पॉपुलेशन ज्यादा थी, so they wanted more seats, it was rejected by East Pakistan, constitution crisis आए। तो आपने देखो सोच के बताने कि क्यों कॉन्स्टिट्यूशन क्राइसिस आए होंगे। 1954 से 55 इसलिए क्योंकि जिन्ना की डेथ हो गई, लियाकत अली खान की डेथ हो गई, कोई अच्छा लीडर नहीं था, कॉन्स्टिट्यूशन क्राइसिस आते रहे। 1953 के अंदर मलिक गुलाम मोहम्मद को डिसमिस किया गया, ख्वाजा को।
बोगरा को अपॉइंट किया गया। बोगरा डिप्लोमेटिक बंदा था, कॉन्स्टिट्यूशन में डिले लाया, एक ना एक्सपीरियंस बंदा था। 1954 के अंदर बोगरा को उस क्या करा, उसकी पावर कम करने की कोशिश करी। मलिक गुलाम मोहम्मद क्या था, मलिक गुलाम मोहम्मद के बारे में आप ये बताओगे कि वो जब वो वापसी आता है तो उसको डिसमिस कर देता है, तो क्या होगा कि आपकी कॉन्स्टिट्यूशन क्राइसिस आएंगे। 1955 के अंदर वन यूनिट स्कीम आती है, वो उससे भी ये लोग सेटिस्फाई नहीं होते, तो कॉन्स्टिट्यूशन क्राइसिस ही आएंगे। फिर सवाल आएगा why constitution crisis in 1958, 1958 में क्यों कॉन्स्टिट्यूशन क्राइसिस आए? तो हमारे पास सवाल ये आएगा कि भाई जितनी भी पुरानी गवर्नमेंट्स थी उनकी प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा थी, उनकी जब प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा थी, जैसे कि ड्राउट्स का प्रॉब्लम आया, फूड शॉर्टेज का प्रॉब्लम आया, प्रोटेस्ट चल रहे हैं, कादियानी के प्रोटेस्ट चल रहे हैं, मतलब कादियानी के खिलाफ प्रोटेस्ट चल रहा है, तो सक्सेसिव गवर्नमेंट जो उनके बाद जितनी भी गवर्नमेंट्स आई उनके पास भी ये प्रॉब्लम मुफ्ते में आई, मतलब फ्री में आ रही है, फ्री में ये प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन पे फोकस नहीं करा क्योंकि वो अपनी प्रीवियस गवर्नमेंट्स की प्रॉब्लम क्या कर रहे थे, सॉल्व कर रहे थे। दूसरा रीजन आप क्या बताओगे कि 1956 से लेके 58, ये 68 नहीं है, 1956 से लेकर 58 तक बहुत ज्यादा number of prime minister change हुए, और खास तौर पे 1957 से लेकर 58 तक तीन प्राइम मिनिस्टर डिसमिस हो रहे हैं। एक साल के अंदर अगर तीन प्राइम मिनिस्टर आ रहे हैं तो कैसे कॉन्स्टिट्यूशन बनेगा, कैसे आपकी गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नमेंट स्टेबल ही नहीं है, एक गवर्नमेंट टिक ही नहीं रही, बार बार आ रही है डिसमिस हो रही है, बार बार आ रही है डिसमिस हो रही है। जब गवर्नमेंट ही नहीं रहेगी तो कॉन्स्टिट्यूशन, कानून कहां से बनाओगे? तो आप ये बताओगे कि भाई पिछली गवर्नमेंट के प्रॉब्लम से कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में मुश्किल हो रही थी। 1956 से 58 बहुत ज्यादा प्राइम मिनिस्टर चेंज हुए, गवर्नमेंट स्टेबल नहीं थी, जिसकी वजह से प्रॉब्लम आया। फिर आप ये बताओगे कि इस्कंदर मिर्जा जब आपके पास गवर्नर जनरल था तो इसके खिलाफ लीडर्स हो गए थे, इसकी सपोर्ट में कोई खड़ा नहीं हो रहा था। तो जब राइवलरी आना शुरू हो गई, लोग इसको सपोर्ट ही नहीं कर रहे, तो कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बनेगा? क्योंकि जब आप कानून बनाते हो तो आपको असेंबली में पास करवाना पड़ता है उसको, 75% लोग उसको अप्रूव करेंगे तो वो कानून बनेगा। तो जब वो कानून, अब अगर आप लोगों से फड्डा करके बैठे हुए हो, आपकी राइवलरीज चल रही है, तो आप कैसे कॉन्स्टिट्यूशन बनाओगे? तो 1958 में कॉन्स्टिट्यूशन क्राइसिस इसलिए आए क्योंकि पिछली गवर्नमेंट के प्रॉब्लम्स आ रहे थे, तो वो गवर्नमेंट के प्रॉब्लम सॉल्व करने के अंदर हम कॉन्स्टिट्यूशन पे फोकस नहीं कर पाए। 1956 से लेके 58 तक बहुत ज्यादा प्राइम मिनिस्टर चेंज हुए, तीन प्राइम मिनिस्टर एक साल में चेंज हुए, गवर्नमेंट स्टेबल नहीं थी, कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बन पाया। इस्कंदर मिर्जा क्या था? इस्कंदर मिर्जा के बारे में आप ये बताओगे कि उसका जो सपोर्ट था वो चले गया, वो जब चले गया, लोग उसके खिलाफ हो गए, तो कैसे वो सपोर्ट गेन करेगा, वो कैसे कानून बनाता? तो that's why there were constitution crisis in 1954 and sorry 1958। अब इसके सवालात देख लो, देखो ये एक एक दफा है, लेकिन ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। Why there were constitutional crisis in between 1954 and 55? Jinnah, the founder of Pakistan, died in 1948 and Liaquat Ali Khan died in 1951. The, uh, they were the two leading uh, Leaders of Pakistan. Thus, after the death of these two, there were no main leaders to guide the inexperienced member of Constituent Assembly who were mainly landlords, resulting in constitutional crisis in Pakistan. In 1950, the Governor General Malik Ghulam Muhammad dismissed Khwaja Nazimuddin, the Prime Minister, who was replaced by Muhammad Ali Bogra. He was a diplomatic and had little experience about the political and constitutional affairs, leading to delay in constitution making. फिर आप बताओगे प्राइम मिनिस्टर को क्या करा, बोगरा ने जब उसको हटाने की कोशिश करी, वो आया, उसने असेंबली को डिसमिस कर दिया, तो आपकी स्टेबिलिटी नहीं हुई। वन यूनिट स्कीम से ईस्ट पाकिस्तान सेटिस्फाई नहीं था, कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस आ गए। फिर सवाल आएगा why there was, explain why there was a constitutional crisis in 1958। तो इसलिए था क्योंकि 1956 से 58 तक काफी गवर्नमेंट क्या हुई, चेंज हुई। फिर आप ये बताओगे कि हमारे पास क्या था कि पिछली गवर्नमेंट के प्रॉब्लम हमारे पास भी आ रहे थे, इस्कंदर मिर्जा अपना सपोर्ट पूरा खो चुका था, जिसकी वजह से ये लोग कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना सके। तो हमारे पास तीन सवाल आ सकते हैं, why there was constitutional crisis in 1950, why there was constitutional crisis in 1954 to 55, why there was constitutional crisis in 1958। तो ये हमारे पास है कहानी। होपफुली आप लोगों को यहाँ तक की कहानी समझ आ गई होगी।
Preview.